तो नमस्कार किसान भाइयों, मशीनरी ज्ञान यूट्यूब चैनल की एक और फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे सोनालिका के बहुत सारे tractor है और आज मैं पहुंच चुका हूं हमारे एरिया के जो स्टॉकयार्ड है सोनालिका के वहीं पे। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जैसे कि बहुत सारे किसानों का सवाल था कि जैसे कि हमारे देश में बहुत मैक्सिमम लोग जो है खेती करते हैं और धान की खेती सबसे ज़्यादा होती है, तो उसमें ज़रूरत होती है एक पडलिंग स्पेशल tractor की, एक कद्दू स्पेशल tractor की। तो उसके लिए सबसे बेस्ट फ्रंट एक्सल कौन सा रहेगा, इसके बारे में बहुत सारे किसान पूछ रहे थे और यूट्यूब पे आपको ऐसे वीडियोस नहीं मिलेगा देखने के लिए। आज जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। मैं आप दे, देख सकते हैं वहाँ पे मैंने तीन tractor पहले से यहाँ पर रख चुका हूँ। जैसे कि आप नज़दीक आइए, मैं दिखाता हूँ आपको। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है सोनालिका का 47 और इसका एक्सल आप देख लीजिए, ये स्ट्रेट एक्सल टाइप का है जो पहले आता था। उसके बाद ये आप देख लीजिए, ये भी सोनालिका 47 जो कि 50 एचपी में आता है, DLX model. इसका आप फ्रंट एक्सल देख लीजिए, ये भी, ये अभी हाल ही में आया है और ये एक्सल कुछ अलग टाइप का है, ये बेवल एंड पिनियन टाइप का है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं, ये भी एक सोनालिका का D I forty seven D L X model है 50 एच पी में और इसका आप फ्रंट एक्सल देख लीजिए, इसका अलग है। तो तीन टाइप का अभी मेरे सामने एक्सल है। इससे पहले एक और एक्सल भी आता था, वो अब शायद नहीं आ रहा है, दाना का एक्सल। तो वो पहले आता था, वो स्ट्रेट टाइप का होता था, वो भी बेवल एंड पिनियन टाइप का कद्दू स्पेशल एक्सल वो भी होता था। लेकिन आज हम इस वीडियो में जो है इन तीनों एक्सल के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इन दोनों में क्या-क्या फ़र्क है, किस एक्सल वाला tractor सबसे बेस्ट है, किसे आप लोगों को लेना चाहिए, वो मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा किसमें कितना लीटर ऑयल आता है, कौन सा एक्सल ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा और लॉन्ग लाइफ के लिए भी सबसे बेस्ट है, वो सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो शुरुआत करते हैं इस स्ट्रेट एक्सल टाइप का एक्सल से। ये फोर व्हील ड्राइव एक्सल है और इसका जो बनावट और डिज़ाइन वो आप देख लीजिए, बिल्कुल स्ट्रेट है और इसमें क्रॉस सिस्टम टाइप का आ, सिस्टम आता है इसमें। और इसमें जो स्टीयरिंग है वो ड्यूअल एक्टिंग स्टीयरिंग आता है, जैसे कि आप यहाँ पर आगे से देख सकते हैं, ये क्रॉस टाइप का इसमें डिज़ाइन आता है और ये स्ट्रेट एक्सल प्लेनेटरी टाइप का इसको कहा जाता है। इसमें जो टायर साइज़ है वो आता है यहाँ पर नौ पाँच चौबीस का टायर साइज़ आता है। काफ़ी बड़ा साइज़ आता है क्योंकि स्ट्रेट एक्सल है तो ग्राउंड क्लियरेंस को बढ़ाने के लिए बड़े साइज़ का टायर देना पड़ता है और ये स्ट्रेट एक्सल जो है इतना बड़ा टायर को भी आराम से घुमा सकता है, इसको ऑपरेट कर सकता है। ये भी पचास एच पी का tractor है, इसका रिव्यू तो हम पहले से कर चुके हैं तो ज़्यादा नहीं बताऊंगा आप लोगों को। इसमें ड्यूअल एक्टिंग स्टीयरिंग आता है। उसके बाद ये आप देख लीजिए, ये इसका करारो एक्सल है। ये एक्सल इस एक्सल के बाद ये एक्सल आया, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये एक्सल जो है ये सोनालिका का ये करारो एक्सल है, ये सोनालिका करारो एक्सल उसके बाद यूज करने लगा। ये बेवल एंड पिनियन टाइप का है। ये एक्सल भी पडलिंग के लिए सबसे बेस्ट है क्योंकि मिट्टी इसके अंदर नहीं जाता है। आप वाटर सील्ड एक्सल इसको कहते हैं। आराम से इसके साथ भी पडलिंग कर सकते हैं। अभी भी ये बेस्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसमें आप यहाँ से ऑयल डाला जाता है और मेंटेनेंस वगैरह इसमें भी ज़्यादा नहीं आता है। या और इसका जो पावर स्टीयरिंग का जो सिलेंडर है वो आप देख लीजिए, ड्यूअल एक्टिंग टाइप का आता है और इसका डिज़ाइन जो है वो कुछ इस तरह का है। ये कुछ अलग डिज़ाइन है इसका। पहले दाना का एक्सल भी आता था, वो कुछ अलग रहता था। आप शायद जॉन डियर tractor जानते होंगे, तो उसका जो फ्रंट एक्सल आता है बिल्कुल वैसा टाइप का एक्सल भी सोनालिका पहले देता था, लेकिन अब करारो का एक्सल सिर्फ देता है। इसमें आप स्पेसिफिकेशन प्लेट में देख सकते हैं, यहाँ पर इसमें ऑयल जो आता है वो साढ़े पाँच से लगभग छः लीटर का इसमें ऑयल डाला जाता है यहाँ पर इस एक्सल के अंदर। वहीं अगर हम, हाँ, इसका जो टायर साइज़ है उसके बारे में बता देता हूँ। इसमें जो टायर साइज़ आता है वो बीकेटी का आता है इसमें भी, और इसमें आप ये नंबर देख लीजिए, इसमें जो है नौ पाँच बीस का टायर साइज़ इसमें आता है, मतलब उसमें आता है नौ पाँच चौबीस का और इसमें आता है नौ पाँच बीस का। अब हम जो थर्ड एक्सल है, सबसे बेस्ट वाला एक्सल, वो देख लेते हैं। इसका आप डिज़ाइन देख लीजिए, इसका डिज़ाइन सबसे अलग है। ये एक्सल जो है मैं बताऊंगा आपको, आप बने रहिए वीडियो के साथ, ये कौन सा एक्सल है। इसका जो डिज़ाइन है वो देख लीजिए, इसका डिज़ाइन भी ड्यूअल एक्टिंग स्टीयरिंग है, लेकिन स्टीयरिंग का जो डिज़ाइन देख लीजिए ये ऊपर दिया गया है, इसमें और उसमें काफ़ी फ़र्क है। ये एक्सल मैं बताऊंगा आपको, ये सबसे बेस्ट एक्सल है इन तीनों में से, क्योंकि आप इसका जो सिलेंडर देख लीजिए ये ऊपर है, उसमें जो होता था उसमें नीचे दिया गया था, और नीचे देने, देने के कारण जो है आप अगर पथरीली एरिया में या फिर पडलिंग का काम कर रहे हैं तो पड स्टीयरिंग के इस हिस्से में हर वक्त कद्दू छिड़क के जो है ये ख़राब हो सकता था, इसीलिए जो है कंपनी ने ऊपर दे दिया, जिसकी वजह से ज़्यादा मिट्टी यहाँ पर नहीं आएगा। और अगर कहीं पर पथरीली पथरीली एरिया में काम कर रहे हैं तो पत्थर नहीं टकराएगा क्योंकि ऊपर दिया गया है। वहीं उसमें अगर मैं दिखाऊं तो आप लोगों को, इसमें आप देख सकते हैं, इसमें जो है नीचे दिया गया है, आप देख सकते हैं एक्सल के नीचे दिया गया है, जिसकी वजह से शायद पत्थर पत्थर जो है यहाँ पर टकरा जाए और दिक्कत आ सकता है। ये जो है कुछ किसानों का प्रॉब्लम हुआ था, तो सोनालिका ने इसको काफ़ी इसको नज़रअंदाज नहीं किया, इसको इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो स्टीयरिंग का जो रॉड है ऊपर कर दिया। इसके लिए वो जो है मुझे सोनालिका काफ़ी अच्छा लगता है। और ये एक्सल जो है, ये एक्सल आप देख लीजिए, ये सोनालिका ने खुद बनाया है इसको। आप यहाँ पर लोगो देख सकते हैं, खुद सोनालिका का पेटेंट है और इसे आप शायद जानते होंगे, इंटरनेशनल tractor लिमिटेड जो है आप यहाँ पर खुदाई होके लिखा गया है। ये एक्सल मतलब खुद सोनालिका इसको बनाता है। और इस एक्सल में जो ऑयल आता है इसमें लगभग 9 लीटर का ऑयल आता है, जो कि सबसे ज़्यादा है। उसमें 6 लीटर के आसपास आता है और इसमें 9 लीटर आता है। और इसमें आप एक और चीज़ बदलाव देख सकते हैं यहाँ पर, आप यहाँ पर एक एयर ब्रीदर देख सकते हैं। दूसरे एक्सल में क्या होता है, जस्ट एक नॉट दिया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जस्ट एक इस तरफ है तो जस्ट एक नट ही दिया जाता है। इसको खोल कर जो है अंदर की जो गर्म हवा है उसको निकाला जाता है। अगर आप नहीं निकालेंगे तो इसका जो ऑयल सील वगैरह है उसको ख़राब कर सकता है। तो ये मेंटेनेंस लगभग 100 से 200 घंटे और 24 आवर के बाद करना पड़ता है। अगर आपका tractor नॉन स्टॉप 24 घंटा चलता है तो उसमें जो है ये करना पड़ता है। उसके, उसको जो है नहीं करने, वही काम को जो है नहीं करना पड़े, इसी, इसकी वजह से जो है सोनालिका कंपनी ने ये काफ़ी अच्छा काम किया। ये जो है एयर ब्रीदर दे दिया है, जिसकी वजह से नट जो है आपको बार बार नहीं खोलना पड़ेगा। अगर गर्म हवा अंदर बन रहा है तो वो ऑटोमेटिकली ही बाहर आ जाएगा। आफ्टर मार्केट भी कुछ tractor में लग जाते हैं, लेकिन आपको वैसा नहीं करना है। आप ये एक्सल देख लीजिए, इस तरह का एक्सल वाला tractor ही लेना है। और ये एक्सल काफ़ी बढ़िया है, स्ट्रॉन्ग भी है। आप देख लीजिए इसकी मोटाई जो है वो अन्य एक्सल से काफ़ी मोटा है और इसका डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है। ये बेवल एंड पिनियन टाइप का है, इसके अंदर ही बेवल एंड पिनियन है और ये लंबे समय तक चलने वाला है। इसमें अगर हम टायर साइज़ की बात करें तो इसका टायर साइज़ भी, इसमें बीकेटी का टायर आता है और आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें नौ पाँच बीस का टायर आता है। पडलिंग के लिए काफ़ी बढ़िया है। ये भी Sonalika D I forty seven R X है, डी एल एक्स मॉडल है, पचास एच पी सेगमेंट में ये आता है और दो सौ पाँच एन एम का टॉर्क आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जनरेट कर देता है। इसका फुल रिव्यू हम जल्द ही करने वाले हैं और भी क्या-क्या फीचर्स इसमें दिया गया है। शायद गियर बॉक्स में और हाइड्रोलिक में कुछ चेंजेस है, तो फुल रिव्यू जल्द आएगा। बने रहिए हमारे चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ऐसी जो है जानकारी आपको चैनल किसी और चैनल में शायद नहीं मिलेगा। तो बस इतना ही था इन तीनों एक्सेल के बारे में डिटेल में जानकारी। अगर आपको कुछ और जानना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम आपको बताने के लिए तैयार हैं। और किसी और वीडियो में मिलते हैं, इस tractor को रिव्यू करते हैं और भी कुछ नए tractor जो है स्टॉकयार्ड में आए हैं तो उनका भी रिव्यू जल्द ही करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा उसका भी वीडियोस देखने के लिए। तो इस वीडियो में तो बस इतना ही दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।